कि अपने स्क्रीन पर देखी रहे हैं यह आज का जो वीडियो है वह आपको इंफॉर्म करने के लिए है कि हम मास्टर केडर इंग्लिश सब्जेक्ट की जो है ओनलाइन क्लासेज वापते से ओनलाइन कोचिंग जो है वो वापते से स्टार्ट करने वाले हैं आप लोगों को आज जो यह न्यूस देने के लिए कि ओफिशिली एजुकेशन रिक्रूट्मेंट बोर्ड की वेबसाइट पे इंग्लिश की मास्टर की पोस्ट जो है वो जैनूइनली अनौन्स हो चुकी है और हम बड़ी ही जल्दी मास्टर केडर इंग्लिश प्रेपरेशन के लिए बैचस जो है स्टार्ट करने वाले हैं ताकि आप लोग जादा से जादा इस मौके का फाइदा उठा सकें जो भी बच्चे पिछले वाले मास्टर के एक्जाम में कुछ एक मार्क्स से जो शायद पीछे रहे गए वो इस से नुड़ु इंग्लिश अच्छे बड़ेश आची निएं टो में कि आचे एक सबसे अची बात कि इपिग वाले में इस निकाली है आ तोटल ऊट्म और 380 जो है वो बैकलॉग की विकैंसी हैं ठीके जी यह थोड़ा सा फर्क है इनमें कि यह जो है यह फ्रेश जॉब्स है 899 सिरफ इंग्लिश के सब्जिक्ट की और यह बैकलॉग की जब आप एडुकेशन रेकूट्मेंट बोर्ड की वेबसाइट पे जाएंगे तो वहां प ट्वाई कर सकता है तो बहुत ही ज़ल्द हम जो है हमारे बैच इस पेड ही सुथे से तो जो भी तयारी करने चाहते हैं और अपने लिए पॉस्ट को वो प्लीज इन ग्रुप्स को जॉइन करें ताकि आप अच्छे से बाखुबी इस मौके का दुबारा से जो है जिनको ये दुबारा मौका भगवान ने दिया है, गवर्मेंट ने दिया है, वो फाइदा उठा सकें, तो हमारे जो है इन पे ग्रुप्स में डेली दो लाइव से जिन में की स्टुडेंस, हम की सप्कियां साथ, या यूटीभ चैनल हमारा क्म्यूनिकेटि होता है स्टुडेंस स्टूडेंने ज हुग्शं हुआ है सब्सक्रा से व्यूका impact कि डेली दो का थैंडवा क्लासरूम वहां पर system होता है तो यह बैसी online classes नहीं है कि teacher बोल रहा है और students जो है वो बस सिरफ सुन रहा है but you all will be able to communicate तो daily के दो live classes लगेंगे ठीक है lectures can be seen anytime after live sessions लेकिन यह भी possibility यहाँ पे है कि live लगने के बाद भी वो lectures आपके पास available होंगे और उनको आप किसी भी समय जब आप free है जब आपके पास time है आप उन sessions को attend कर सकते हैं alright and total जो है तकरीबन आपका syllabus जो है 100 videos में 100 live lectures जो है तकरीबन लगेंगे आपके syllabus को जिनमें हम पूरा syllabus हमारी ages जो है Indian writers, Elizabethan age, Victorian, Jacobian सारी ages और सारे हमारे writers one by one जो हम इनमें cover up करेंगे with linguistics, with grammar, everything, literary terms, सब चीजों पे बकाइदा focus होगा alright तकरीबन तकरीबन इन lectures के अलावा 100 हमारे सिरफ theory के lectures लग रहे हैं देखिए जिनमें आपको syllabus करवाया जा रहा है और तकरीबन 6,000 तक आपको MCQs जो है हम provide करेंगे 3500 MCQs जो है वो पिछले जो master grader के exam के time पे जो है provide किये गए थे बच्चों को वो भी वापिस से pdf और videos तो वो हमेशा हमारे channel पे available है तो उनके pdf भी आपको provide किये जाएंगे और साथ में नए हम जो add करेंगे MCQs 2500 के करीब नए MCQs ठीक है तो total 6000 MCQs जो है वो आपको with correct answers provide किये जाएंगे all right proper notes of every writer हर writer के मतलब कि अगर हम Rabindranath टिगोड discuss कर रहे हैं तो आपको उनके सारे works और उनमें से अगर कोई work हमें पता है जो बहुत important है ठीक है जो उनका university क्योंकि हमें ये देखना है university का syllabus graduation का syllabus ठीक है तो उसमें अगर उनका कोई novel उनकी कोई story उनकी कोई poem पढ़ाई जाती है तो उसमें से भी आपको important lines, characters या अगर कोई theme है तो उसके बारे में भी आपको पूरी information notes में दी जाएगी और उन notes के भी proper pdfs आपको provide किये जाएंगे right हर एक writer के important जो summaries है stories जो novels है, dramas है ठीक है Shakespeare के अगर Othello है, Kinglier है, Hamlet है ठीक है और उनकी summaries आपको जो है provide की जाएंगी ताकि मैं भी discuss करूँगी उनको और आपको वो provide भी की जाएंगी ठीक है मैं भी उनको discuss करूँगी one by one जो important वाली है आपको characters के बारे में बताया जाएगा आपको उस novel की, drama की, poem की theme के बारे में बताया जाएगा और वो PDF भी आपको provide करे जाएंगे ठीक है क्योंकि question paper हमारा ये demand करता है कुछ questions हमें आते हैं इन चीजों को लेके कि ये character कौन से novel का है या इस character का, इस character के साथ क्या relationship था तो वो हमें तभी पता चलता है, तभी हमें अच्छे से समझ में आता है जब हम novel की या drama की summary को discuss करेंगे, so that will be properly discussed with you literary terms के notes भी जो है बकाईदा provide किये जाएंगे, जितनी भी literary terms जो graduation के syllabus में आप लोग पढ़ते हैं अपनी classes में, alphabetically proper start करके, उनका meaning जो है ठीके, मैं हमेशे कहती होती हूँ कि literary terms को याद करते time हमें तीन चीज़ें याद रखनी होती है etymology, etymology का मतलब होता है कि वो literary term कहां से ली गई है, Greek language से, Latin से, coinage ठीके जी, किसने term coin करी है, ठीके, किसने term को इजाद किया है, वो चीज़ याद रखनी होती है और तीसरी चीज़ है meaning, जैसे आप लोगों को पिछले master grader के exam में उन्होंने aside का meaning डाल दिया था है और आपको literary term पूरी डाल दी थी और आपको बताना था कि ये होता क्या चीज़ है fun पूछ लिया था उन्होंने, तो इन तीन चीज़ों पे focus रहेगा हमारा literary terms में then there will be focus on linguistics as well आप again, पिछला जो December में हुआ paper है, वो हमारे पास एक example है कि linguistics में से भी कई questions आए थे और students ने उनको जो है जिन्होंने अच्छे से तयारी करी थी हमारे पास सावल classes में तयारी करी थी पूरा हमने focus करा था, उन्होंने बहुत अच्छे से answer करे हैं तो वापस से linguistics को हम जो है एक major part लेके जो है चलते हैं यहाँ पे master grader की exam के लिए इसको ignore नहीं किया जाएगा और आपको पुरी तरह से exam point of view से linguistics की तयारी जो है करवाई जाएगी notes जो है, वो almost they are of NTA net level जब आप लोग पढ़ेंगे, जब आप लोग यह classes join करेंगे तो आप लोग खुद मानेंगे कि जितने भी यह writers हैं अगर आप उतने भी prepare करके NTA net exam के लिए कभी जो है appear करते हैं तो आप काफी questions जो है handle कर पाएंगे, काफी questions जो है वो सही जो है mark कर पाएंगे क्योंकि यह notes proper जो है, they are of NTA net level, right? So questions जो भी, जैसे मैंने आपको का कि यह जो हमारी classes है they are not like those basic online classes जहां पे teacher बोल रहा है बच्चे सरफ सुन रहा है but there is very good communication between the teacher and the student so whatever the student asks, जो भी questions होंगे students के, they are very satisfactorily answered बड़े अच्छे से उनका जवाब देने की जो है, teachers यहां पे कोशिश करते है तो पहले वाले दो और अभी December में हुआ जो master grader का exam तीनों के solutions जो है आपको बकाइदा दिये जाएंगे to give you an idea कि इस तरहां का exam आएगा आपको master grader का, right? then two mega mock test at the end of the syllabus, very near to your exam जैसी आपको exam pass आता है, तो हम two mega mock test भी organize करेंगे again, यह papers पहले बच्चों को provide किये जाते हैं और फिर teacher उसको, मैं उसको discuss करूंगी so that again you can have an idea that where you stand with your preparation कि आपकी preparation कितनी है, ठीक है जी और और कोई भी आप information किसी भी तरह की चाहते हैं तो इन में से किसी भी number पे आप contact कर सकते हैं और सबसे important बात, हमारा free whatsapp group जो है वो join करना बिलकुल मत भूलिएगा, क्योंकि यह totally free है हर student इस free whatsapp group का फाइदा उठा सकता है क्योंकि जो भी हमारे ncqs के link है या और जो भी कुछ study material है वो इस free whatsapp group में भी provide किया जाता है so आपको सिरफ क्या करना है, अपना नाम लिखना है अपनी city का नाम लिखना है और English subject का नाम जरूर लिखना है और आपको whatsapp group में add कर लिया जाएगा आपको ये whatsapp message भीजना है इस में से किसी भी number पर alright, again I am repeating this is totally free और आप हर student इसका फाइदा उठा सकते हैं ठीके, क्योंकि आपको कुछ video links important video links इस free whatsapp group में भीज़ जाते हैं जिससे आपको कुछ ना कुछ फाइदा हो सकता है तो ये काम आज सबसे पहले जरूर कभी जीए कि हमारा ये free whatsapp group जो है वो जरूर जाइन करिए हाँ जी तो जो fees होगी students के लिए fresh जो students के लिए ठीके, that will be total 7,000 rupees that will be total 7,000 rupees alright, for the master cadder English badge okay, और जैसा कि कुछ बच्चे पूछ रहे थे जो old students है वो इन numbers पे call करके जो है confirm कर सकते हैं that how much they need to pay if they want to join our paid group तो प्लीज जल्दी से जल्दी ये paid groups जो है हमारे join करिए हम 20th April से ये paid group start करने वाले हैं एक हफता ही है हमारे पास आप लोगों के पास तो ये group जरूर join करिए ताकि हमारा time बिल्कुल भी waste ना हो इस exam की preparation करने के लिए जो भी कमी पिछली बार हम से छूटी है वो हम overcome करेंगे वो पूरी तरह से cover up करेंगे और इस बार किसी भी तरह की कोई कमी जो है नहीं छूटेगी अच्छी खासी post government में वापिस से और वो भी सिरफ English subject की निकाली है ताकि हम वापिस अपना एक tribe दे सके ठीक है जी तो total hundred lectures इस paid group में हमारे लगेंगे तो तकरीबन two months का हमारा syllabus है ठीक है जी two months हमारा ये syllabus जो है चलेगा दो live lectures every day और one MCQ ठीक है एक MCQ का session हर रोज चलेगा और MCQ session we are going to start from tomorrow so back up yourself ठीक है ठीक है तो कल से ही हम ये MCQs का एक lecture session जो है start कर रहे हैं कल से ही तो उसके लिए मैं आज ही आपको बता देती हूँ कि कल के लिए आप Indian writers में से writers prepare करेंगे ठीक है एक दिन पहले students को ये inform कर दिया जाता है कि वो कौन से writers prepare करेंगे कल के MCQs के लिए तो आप prepare करेंगे रबिंद्रनाथ टेगोर रइट रबिंद्रनाथ टेगोर प्रिपेर करेंगे कल के lecture के लिए देन आप इसके साथ include करेंगे सरोजनी नाइडू राइट सरोजनी नाइडू देन एके रामा नूजन रामा नूजन prepare करेंगे राइट तो कल के लिए क्योंकि अभी हमारी स्टार्टिंग है तो धीरे धीरे चलेंगे तो कल के लिए आप एक बार सिरफ यह तीन राइटर्स जो है प्रिपेर करेंगे और जो है किसी भी तरह की information अगर आप चाहते हैं तो बे हिचक इन numbers पे आप contact कर सकते हैं right so thank you so much to all of you don't forget to make the most of this opportunity जो वापिस से आपको मिली है paid groups हमारे जरूर जॉइन करिये ताकि आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सके इस exam के लिए क्योंकि यहां several classes पे आपको बहुत अच्छे से तैयारी कराई जाती है इस exam के लिए prepared किया जाता है thank you so much and don't forget to join our groups and you can call on these two numbers anytime thank you so much